अलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल पे और आज हम बात कर रहे हैं टाटा पंच एडवेंचर 1.2 पैट्रोल मैन्वल ट्रांशमिशन की फ्रेंट लूक देखेंगे तो फ्रेंट लूक पे यहाँ पर टाटा की ब्रेंडिंग आपको देखने को मि जाए और यहाँ पर इंडिकेटर आप देखी रहें नीचे की साइड में एड़स्टेवल हेडलाइट जो की हेलो हेडलाइट हैं फोग लाइट आपको अलग से लगवानी पड़ेगी फोग लाइट इसमें मोडल में नहीं आती रेडियेटर और नीचे की साइड में आपको मिलने वाली है और यहाँ पर थोड़ा फ्रेंट लुक देखेंगे जैसे कि यहाँ पर आपको यह फोग लाइट तो अलग से लगवानी है फ्रेंट लुक देखेंगे तो फ्रेंट लुक एक काफी प्रीमियम लुक में दिखाई देता है यह कार को आप कहीं भी लेक जाएंगे एलोई वील नहीं मिलते और फ्रेंट में डिस ब्रेक आपको देखने को रही देखेंगे तो इंडिकेटर आपको रियर व्यू मिरर पर आपको इंडिकेटर्ट भी मिल जाएगा उपर की साइड में power antenna मिल जाएगा integrated वाला यहाँ पर नहीं मिलता और यहाँ पर हम देखेंगे तो कुछ इस प्रिकार से यह पूरी कार हमें दिखाई देगी और इसको open करते हैं लेकिन यहाँ पर dual tone में पूरा door यहाँ पर दिखाई दे रहा है यहाँ से lock unlock करने का सारा system और यह आप देख रहे हैं और rear view mirror को set करने का electric fold वाले यह mirror है और यहाँ से चारो window power का option lock करने का power window को lock करने का option मिलता है कुछ space और speaker का option भी है यह पर आपको मिल जाएगा और यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर fuel tank open करने का option मिलता है आगे bonnet open करने का option मिलता है तीन pendle मिल जाते हैं तो यहाँ से bonnet करा open और देखते हैं हमें क्या मिलेगा engine के बारे में हम बात करें तो engine इसमें 1.2 liter वाला remote on engine मिलता है जो 1197 CC में आता है maximum power 117.7bhp power generate करता है 6000 rpm पर मैं bonnet को खोल लेता हूँ और फिर मैं अंदर से भी दिखाऊंगा यह थोड़ा खुल नहीं रहा अभी खोलते हैं इसको और यहाँ से खुल जाएगा क्योंकि मैंने कभी यह bonnet खोला नहीं और जैसे कि maximum torque की बात करें तो यह जो है 115 एनम power generate करती है बड़ावर बजन में आपको मिलेगा यहाँ पर आप देख रहे हैं तो मतलब कि मैंने आपको दिखाई दिया कितना भारी है और यह कुछ इस प्रिकार से पूरा kevin दिखाई देता अंदर से dual tone made x board दिखाई देगा अंदर बैठते हैं तो यहाँ पर हमें क्या क्या मिलेगा मैं एक एक चीज आपको दिखाने वाला हूँ तो की का ओ एक option तो यहाँ पर मिलता है key लगने का keyless entry है इस कार के अंदर यहाँ पर आपको यह जो आप देख रहे हैं electric multi trip meter glove compartment काफी बड़ा digital clock और digital automator है low fuel watering light का भी option मिलेगा और यहाँ पर adjustable steering नहीं है steering पर Tata की branding और यहाँ पर airbag मिलता है कुछ music को चलाने के option यहाँ पर light को चलाने के option यहाँ पर बाई पर चलाने के option तो कुछ option मिलते हैं Dexboard कुछ इस परकार से आपको दिखाई देगा तो काफी अच्छे अच्छे features इस car के अंदर आपको मिलेंगे यहाँ पर आप देख रहे हैं तो छोटी सी एक screen मिलती है और यहाँ पर नीचे की side में बीच में 2 AC band पर बीच में एक button मिलता है चारों indicator एक साथ जलाने का तो यह भी अच्छा option है और यह music को चलाने का option है और यहाँ से AC कंट्रोल करने का और heater कंट्रोल करने का option है और यहाँ पर आप 12 volt का charger मिल जाएगा आपको और USB auxiliary input का option मिल जाएगा यहाँ से charge भी कर सकते हैं आप अपने mobile को कुछ space 5 forward 1 reverse में gear lever मिलता है कुछ phneasing इस परकार से और leather का यह पूरा system मिलता है यहाँ कुछ नहीं है hand brake है और यह आप देख रहे हैं तो seat belt connect रहने का option cup holder और यहाँ पर day night वाला mirror light और यहाँ पर आप vanity mirror देख रहे हैं तो यह सारा system इस car के अंदर मिल जाता है और सभी seat ओ पर आपको handle मिल जाएगे पकड़ कर बैठने के लिए seat belt है seat belt warning का option मिल जाएगा तो यह सारे features इस car के अंदर आपको देखने को मिलेंगे जैसे कि छोटी car है तो ऐसे features इस car के अंदर बहुत अच्छे हैं और जैसे model भी यह छोटा है बहुत बड़ा model नहीं है तो model के हिसाब सभी features ठीक ठाक दिये गए है इसमें कोई दोराय वाली बात नहीं है passenger door को open करने के बाद वो ही सब चीज मिल जाती है यहाँ पर और मिलती है स्रिप single में जैसे कि power window का एक option है और driver seat पर आपको सभी power window का option मिलता है यहाँ पर AC vent और dual tone में पूरा dex board यहाँ पर glove box और glove box भी कितना smooth नीचे की side में आता है अब देखिए यह देखिए तो काफी एच्छे option है और seat आप आगे पीछे कर सकते हैं height adjustable seat नहीं है आगे की side में airbag को मिल जाएगा तो दो airbag इस car के अंदर आपको देखने को मिलेंगे सभी seat ओ पर यहाँ पर headrest आपको देखने को मिल जाएंगे यह वाले headrest adjustable है और इनको आप अपनी आफशकत अनुसार up down कर सकते हैं पीछे वाली row में देखेंगे हमें क्या-क्या मिलता है तो पीछे वाली row में यहाँ से कड़ते हैं ओप in ओप in करने के बाद कुछ इस परकार से ही देखने को मिलेगा मैं पूरा gate नहीं खोल सकता क्योंकि यह car तोड़ी दिवार के side में खड़ी है तो कुछ इस परकार से पूरा look दिखाई देता है यहाँ पर आप देखेंगे तो fuel tank का option मिल जाता है जो 37 liter का fuel tank है और यह mileage 20.9 km का देती है जैसे कि आप चलाएंगे तो पीछे पंच लिखा हुआ है और Tata की branding इसको करेंगे open और boot space इस car के अंदर 336 liter का मिलेगा पीछे की side में आप देख रहे हैं और यहाँ पर इस अपनी का टैर मिल जाएगा और कुछ tools भी यहाँ पर मिलेंगे जो company आपको देगी तो यह सारा system है और पीछे का look कुछ इस प्रकार से दिखता है जब आप parking करेंगे यहाँ पर light भी है यहाँ से open करेंगे इसे अब जैसे कि आप parking करेंगे तो इसमें sensor भी है sensor भी काम करेंगे यहाँ पर handle है handle को पकड़ कर आप बंद कर सकते हैं यहाँ पर light है कुछ इस प्रकार से दी गई है तो light हैं भी काफी अच्छी है और यह sensor लगे हुए आप देख सकते हैं दो sensor इसमें दिये गए जब पारकिंग करेंगे तो यह आपको थोड़ा guide करेंगे और पीछे वाले जो आपके wheel है इसमें आपको disc brake नहीं मिलते drum brake मिलेंगे यहाँ से कड़ते है open तो यह door कुछ इस प्रकार से है यह door तो सभी एक जैसे ही है और यहाँ से कुछ dual tone में पूरा gate है और यह जो gate की plastic है बहुत ही heavy plastic है यह मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ मैंने पूरी यह छुआ है Tata की सभी कारों में बहुत अच्छे से आपको जो quality है बहुत अच्छी मिलेगी पीछे वाली जो seat हैं पर headrest जो है adjustable नहीं मिलेंगे और कुछ इस प्रकार से पूरा look, पूरा cabin इस प्रकार से दिखाई देता है थोड़ा हम safety feature की बात करें तो ABS system, center lock, power door lock child safety lock और adjustable seat, cross sensor, engine check, warning का option इस कार के अंदर आपको देखने को मिलेगा तो safety के नाम पर इतने feature मिल जाते हैं ये भी काफी है दो airbag मिलते हैं तो वो भी ठीक है जैसे कि छोटा model है यानि कि नीचे वाला model है तो यहाँ पर दो airbag आपको देखने को मिलेंगे अब हम बात कर लेते हैं इस कार की height की तो height इसकी 1615 mm है length 327 mm है और इसमें चार speaker मिलते हैं integrated 2-in audio और Bluetooth connectivity वाला system मिल जाता है अब हम थोड़ा सा बात करते हैं इस कार के price की इसके price क्या होने वाले हैं तो इस कार के price exorum कीमत 6,84,000 रुपए है वहीं पर on-road कीमत 7,70,000 रुपए के something देखने को मिलेगी और इसके base model की कीमत 6,00,000 और top model की कीमत 9,47,000 रुपए देखने को मिलेगी exorum वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like जरू करें चैनल को subscribe करें